Ayushmann Khurrana जो कि हटके मूवीज करने के लिए जाने जाते हैं, विकी डोनर से उन्होंने अपनी पारी की शुरुआत करी थी और लगातार कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर उन्होंने movie करी है जिसके ऊपर main stream movies main stream movies में जो बड़े अभिनेता होते हैं वो करने से थोड़ा बिचकते हैं। लेकिन ऐसी ही मूवीज़ करने के कारण Ayushmann Khurrana जो है वो अब अपनी एक अलग पहचान बना चुका है, अलग फ़ैन बेस बना चुका है और लोग उनकी मूवीज़ को पसंद भी करने लगे हैं। ऐसे में Chandigarh Kare Aashiqui जब रिलीज़ हुई, उसका trailer जब रिलीज़ हुआ था पहले, तब भी लोगों ने इस trailer को पसंद किया था। कहानी में थोड़ा सा ऐसा ट्विस्ट था जो कि आजकल के लोगों को हजम होना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन ये भी एक बात अलग है कि वो एक हकीकत भी बनता जा रहा है। ऐसे में ये movie कैसी है, क्या इसको देखना चाहिए या नहीं, ये हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। Chandigarh Kare Aashiqui आम फिल्मों से हटकर बात करती है, लेकिन क्या ये नॉर्मल है? इस सवाल का जवाब आपके नज़रिए पर निर्भर करता है। फिल्म में हीरो अपनी ट्रांस गर्ल नायिका से कहता है कि नॉर्मल क्या होता है, नॉर्मल नज़रिया होता है। निर्देशक अभिषेक कपूर की सिनेमाघरों में रिलीज हुई ये फिल्म मुद्दे पर आने में ज़्यादा वक्त नहीं लगाती। यहाँ हीरो Ayushmann Khurrana चंडीगढ़ में बॉडी बिल्डर, वेट लिफ्टर है। वो अपने जिम की चेन खोलना चाहता है, लेकिन इसके लिए उसे चैंपियन बनना होगा, तब ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी और स्पॉन्सर मिलेंगे। इससे पहले कि वो ऐसा करे, जिम के दूसरे कोने में जुम्बा क्लासेस लेने के लिए मानवी मतलब की Vaani Kapoor आ जाती है। उसकी क्लास चल पड़ती है और हीरो भी उसके प्यार में डूब जाता है। प्यार सीधे फिजिकल होता है और जब बात जिंदगी में सीरियस होने की चलती है तो मानवी उसे बताती है कि वो पैदाइशी लड़का थी, उसने ऑपरेशन करके अपना सेक्स चेंज कराया है। हिंदी मीडियम में पढ़े हीरो के लिए ये एक बहुत ही भयानक बात है। उसके जीवन में उथल पुथल मच जाती है। अब वो क्या करे, प्यार में आगे बढ़े या मानवी से दूर हो जाए, बस यही सब इसी कहानी का हिस्सा है। Ayushmann Khurrana और Vaani Kapoor ने अपने किरदारों को बढ़िया ढंग से पर्दे पर उतारा है। बॉडी बिल्डर, वेट लिफ्टर के रूप में आयुष्मान की बॉडी लैंग्वेज जबरदस्त है, लेकिन उनका अंदाज थोड़ा और देसी होने की डिमांड करता है। वहीं पर्दे पर वहीं पर्दे पर मर्द चेहरे वाली वाणी एक अंग्रेजी युवती के रोल में काफ़ी अच्छी नजर आती है। उसके चेहरे पर मासूमियत है, लेकिन वो आपको दिखाई नहीं देती। उन्होंने ये फिल्म करके करियर में एक बहुत बड़ा रिस्क लिया। जहां तक कहानी की बात करें तो इसमें रोमांस कम और जिस्मानी संबंधों की बात ज़्यादा है। Chandigarh Kare Aashiqui बार बार स्थापित करती है कि ट्रांस पर्सन होना नॉर्मल है। जैसे अभी तक ये बात होती आई है कि लड़का हो या लड़की क्या फ़र्क पड़ता है, फिल्म इसमें जोड़ती है कि ट्रांस होने का आखिर क्या कारण होता है और इससे क्या फ़र्क पड़ता है। तय बात यह है कि फिल्म में फ़र्क कुछ भी नहीं पड़ता और दर्शक की तय बात यह है कि फिल्म से कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता और दर्शक भी उत्सुकता के कारण इस movie को देख ही लेंगे। लेकिन आज भी लड़का लड़की में भेद करने वाले समाज में ज़रूर ट्रांस होने से फ़र्क पड़ता है। खुद फिल्म की कहानी में ये बात मजबूती से सामने आती है। मानवी को देखते ही हीरो की बहनें उसकी खूबसूरती पर फिदा हो जाती हैं, लेकिन जैसे ही पता चलता है कि वो एक ट्रांस गर्ल है और वो उसके प्रति परिवार का एक नज़रिया जो रहता है वो पूरी तरह से बदल जाता है। इसी तरह मानसी की माँ और अन्य रिश्तेदारों की तस्वीर सामने आती है। अभिषेक कपूर ने पर्दे पर एनिमेशन के द्वारा सेक्स चेंज ऑपरेशन को भी समझाने की कोशिश करी है।
फिल्म पहले हिस्से में जहां धीमी गति से चलती है, वहीं दूसरे में रफ्तार पकड़ने के बावजूद लंबे दृश्यों में उलझ कर रह जाती है। Chandigarh Kare Aashiqui की स्क्रिप्ट पर बेहतर ढंग से काम करने की ज़रूरत थी। इसके संवाद सीधे सटीक हैं और उन पर गहरा पंजाबी असर दिखता है। कहानी से रोमांस गायब है, टेंशन ज़्यादा है। लेखक निर्देशक ने बातों को हल्के फुल्के अंदाज में कहने की कोशिश ज़रूर करी है, लेकिन हल्के फुल्के पल यहाँ पर गायब है। कॉमिक टोन कभी कभी उभरती है और पल भर में खत्म हो जाती है। निर्देशक ने उन जगहों पर कॉमेडी पैदा करने की कोशिश करी है जहां नायिका को उसके ट्रांस रूप में स्वीकार ना करने की बात कही गई है। एक सौ सत्रह मिनट की ये movie एलजीबीटी कम्युनिटी की सीधी वकालत नहीं करती, लेकिन उसके हक में खड़ी ज़रूर दिखाई देती है। बदलते हुए टाइम के साथ कई बातों को स्वीकार करना आसान नहीं होता और Bollywood फिल्में लगातार एलजीबीटी समुदाय को सामान्य लोगों की तरह स्थापित करने की कोशिश में लगी हुई है। वो दौर गुजर चुका है जब ये किरदार सिर्फ हंसी के पात्र होते थे। अभिषेक कपूर की फिल्म के माध्यम से जितना एंटरटेनमेंट नहीं मिलता है, उससे ज़्यादा इस समाज के बारे में लोगों को शिक्षित और संवेदनशीलता सिखाने की कोशिश मिलती है। फिल्म मनोरंजन के समानांतर किसी नीति शिक्षा के पाठ की तरह चलती है। फिल्म का गीत संगीत औसत है। पंजाब और उससे जुड़े इलाकों में भले ही लोग इसे सुने गुनगुनाए, लेकिन बाकी में इसका कोई कनेक्ट नहीं बैठता। फिल्म देखकर इसके टाइटल को समझ पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये चंडीगढ़ के ट्रांस गर्ल को दिल दे बैठने वाले एक मुंडे की कहानी है। बाकी शहर भर की आशिकी का इससे क्या कनेक्ट है, निर्देशक इस बात को समझा नहीं पाते। Chandigarh Kare Aashiqui कोशिश अच्छी है, लेकिन बात कहने का अंदाज औसत और टोटल फिल्मी है, इसीलिए हो सकता है कि लोग इसको उतना सीरियसली ना लें। लेकिन क्योंकि एक movie वन टाइम होने वाली है कि एक बार आप इसको देखिए और भूल जाइए, तो इसीलिए हो सकता है लोग इसको पसंद भी करें। अगर आपने ये movie देख ली तो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।